तो बच्चों में इस टाइम धीरे धीरे एक थोड़ा सा डर आ रहा है। डर इस चीज का आ रहा है कि यार क्वेश्चन या पेपर के पहले पहले हमारी इतनी अच्छी प्रिपरेशन हो जाएगी कि हम सेलेक्ट हो सके, या फिर ऐसा ना हो कि हम 25-50 नंबर से चूक जाए। तो इस चीज के लिए मैं उनको बस एक ही एडवाइस देना चाहता हूं कि डरो नहीं, अपने पे कॉन्फिडेंस रखो और हार्ड वर्क करते जाओ। या किसी का रिवीजन नहीं हो पा रहा है या किसी के नंबर कम आ रहे हैं, तो आराम से बैठकर सबसे पहले सोचो कि कहां गलती हो रही है। सबसे पहले आराम से बैठ के ये सोचो कहां गलती करना है। मान लो कोई बच्चा खूब पढ़ रहा है मगर नंबर भी कम आ रहे हैं, तो इसका मतलब उसको पहले ये एनालाइज करना चाहिए कि यार पढ़ भी रहा हूं, नंबर भी कम आ रहा है, इसका मतलब गलती कहां है। क्या जो मैं पढ़ रहा हूं वो प्रेशर में पढ़ रहा हूं, प्रेशर में इन द सेंस कि मैं सिर्फ पढ़ रहा हूं, वो दिमाग में आ रहा है, सेट हो रहा है, कॉन्सेप्ट अच्छे से एब्जॉर्ब हो रहे हैं, ऐसा है भी कि नहीं कि बस हम ये टारगेट लेके चल रहे हैं कि आज इस चैप्टर को खत्म करना है और बस हम एनी how उस चैप्टर को खत्म कर रहे हैं, उस चैप्टर को एब्जॉर्ब नहीं कर रहे हैं, मतलब समझ नहीं रहे, सिर्फ खत्म कर रहे हैं। या फिर हम समझ भी लेते हैं, खत्म भी अच्छा करते हैं, मगर हम फार्मूला नहीं याद रख पाते हैं, या जो मेन कॉन्सेप्ट है वो हमारे दिमाग में नहीं रहते हैं, जिसकी वजह से सिली मिस्टेक की वजह से क्वेश्चन गलत हो रहे हैं। किसी ने कहा सर कितने घंटे पढ़े, तो हम तो कहते हैं बस आपके पास लास्ट के 3-4 महीने सिर्फ एक ही काम होना चाहिए, क्या? खा लिया, सो लिया, ठीक है, और फिर पढ़ा, बस, और कोई तीसरा काम ना हो। खाना, सोना और पढ़ना। इसके अलावा यदि कोई काम कर रहे हो, इसका मतलब तुम अभी एग्जाम की, ठीक है, टफनेस को पहचान नहीं पा रहे हो। क्यों? तुम मक्कारी कर रहे हो मगर पड़ोसी मक्कारी नहीं कर रहा है, वो पढ़ रहा है। तुम मक्कारी कर रहे हो, तुम जो है फैब का सेकंड वीक मना रहे हो, मगर पड़ोसी फैब का सेकंड वीक पे फोकस नहीं कर रहा है, वो पढ़ाई पे फोकस कर रहा है। तुम्हारा फोकस फैब के सेकंड वीक पे कि आज कौन सा डे है, कल कौन सा डे है, इस पर फोकस है, और उसका फोकस पढ़ाई पे है कि यार हमारा इस जगह पे पेपर आने वाला है, है ना, जून के फर्स्ट वीक में पेपर होगा या सेकंड वीक में पेपर होगा, तो उससे एक महीने पहले हम अपना सारा सिलेबस खत्म कर लें, सारी चीजें रिवाइज कर लें, जैसे कम से कम हम 40 फुल टेस्ट सिलेबस दे सके और अपने को अच्छे से एनालाइज कर सकें कि हम कहां पे लाई कर रहे हैं। और तुम इन सब चीजों पे डटे पड़े। तो बहुत अच्छे से अपना ध्यान रखिए और बहुत अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।